केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं के इस दूसरे वीडियो में आपका स्वागत है। पहली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस तरह से सारी योजनाएं जो रिसेंट हैं 2014 के बाद की जितनी योजनाएं लॉन्च हुई सबको इस दो वीडियो में समाहित कर लिया गया है। दो वीडियो हैं, वो पहली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर अभी तक आपने study with Sharan ias को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इंपॉर्टेंट वीडियो क्लासेज के लिए मिलती रहें, आपके एग्जाम्स के लिए मिलती रहें। करंट अफेयर्स में हम जानते हैं कि जो भी gs है उसके लिए ये योजनाएं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, हर एग्जाम में आती हैं। PCS Pre 2023 जो होने वाली है इसमें एक दो क्वेश्चन इससे रहते हैं, सीधे आते हैं, मिलाने वाले क्वेश्चन में आ जाते हैं। तो दूसरी वीडियो शुरू करते हैं। पहली योजना है पीएम uday योजना। पीएम uday योजना 2015 में आई थी। ये बिजली कंपनियों को घाटे से उबारने के लिए लाई गई थी। पीएम uday योजना 2015 में बिजली कंपनियों को घाटे से उबारने के लिए योजना लाई गई है। दूसरी योजना है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। कौन सी? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 में लॉन्च हुई थी ये। और ये हम जानते हैं कि जो किसान हैं उनकी फसल बाढ़, सूखा, तमाम सारी आपदाओं से, आपदाओं के कारण नष्ट हो जाती है। कभी सूखा पड़ गया, कभी पानी ज़्यादा बरस गया, कभी बाढ़ आ गई, तो कभी सीज़न नहीं हुआ, धूप पड़ गया, कटाई के समय कोई बारिश हो गई जिस समय, जैसे इस समय हो रही, तो ऐसे में ये दिक्कत होती है। तो उनकी फसल बीमा सुरक्षा के लिए, ताकि उनकी लागत मिल जाए कम प्रीमियम पर, उनको इस बीमा की सुरक्षा उपलब्ध कराई गई। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 में लॉन्च हुई थी। इसके बाद है स्टार्टअप इंडिया। कौन सी है? Startup India. स्टार्टअप हम जानते हैं कि अक्सर चर्चा में आता रहता है कि सबसे युवा स्टार्टअप कौन से हैं, सबसे सफल स्टार्टअप कौन से हैं, स्टार्टअप ऑफ the year, मतलब इस तरह से क्वेश्चन आते रहते हैं। 2016 में स्टार्टअप इंडिया लॉन्च हुआ था। इसमें नए उद्यमियों को और नए उद्यमों को बढ़ावा दिया जाता है, इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाता है, उनके लिए तमाम सारी योजनाएं लॉन्च की गई हैं। ये 2016 में स्टार्टअप इंडिया लॉन्च हुई है। अगली है सेतु, चौथी है सेतु भारतम योजना। 2016 में लॉन्च हुई सेतु भारतम योजना। ये क्या है? ये सेतु है तो सेतु की तरह है, जैसे कहीं पे हाईवेज जो हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, उनसे होकर अगर ट्रेन की लाइन गुजर रही है तो हाईवे बाधित ना हो, इसलिए वहाँ पर ऊपरगामी या अंडरपास बनाए गए हैं, ओवरब्रिज बनाए गए हैं या अंडरपास बनाए गए हैं। ये है सेतु भारतम योजना। पूरे भारत को राष्ट्रीय मार्ग, राजमार्ग जो है उनको क्रॉसिंग फ्री करना है इसका उद्देश्य। स्टैंड अप इंडिया, जिस तरह से स्टार्टअप इंडिया था वैसे स्टैंड अप इंडिया 2016 में लॉन्च हुआ था। और इसमें एस सी, एस टी और महिला, हम जानते हैं ये सभी उद्यमी, उद्यम के क्षेत्र में ये लोग कम हैं, तो इनको प्रोत्साहन देने के लिए एस सी, एस टी और महिलाओं को उद्यम के रूप में प्रोत्साहन देने के लिए ये योजना लॉन्च की गई है। और इसमें जो ऋण दिया जाता है उद्यमियों को, चाहे एस सी हो, एस टी हो, महिला हो, इनको जो ऋण दिया जाता है 10 लाख से लेकर के 1 करोड़ तक का ऋण उपलब्ध कराया जाता है, जिससे वो अपने उद्यम को लॉन्च कर सकें।
अगला है प्रधानमंत्री ujjwala yojna. ये बहुत पॉपुलर योजना हुई थी। हम जानते हैं कि भारत सौर मिशन का एक टार्च बियरर कह सकते हैं, ध्वजवाहक कह सकते हैं। ये है इसकी, इसके द्वारा शुरू किया गया सौर मिशन ताकि सोलर ऊर्जा को बढ़ावा दिया जा सके। अन्य जो वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत हैं, जैसे भारत में अभी भी उपले जलाने या इस तरह से कूड़ा करकट जलाने से जो मीथेन गैस बनती है, उससे मुक्ति के लिए ग्लोबल वार्मिंग उससे बढ़ती है, तो इसको लागू करने के लिए या इसको कम करने के लिए, प्रदूषण को कम करने के लिए भारत सरकार ने प्रधानमंत्री योजना ujjwala yojna 2016 में लॉन्च की। इसमें गरीबों को मुफ्त एलपीजी उपलब्ध कराया जाता है। गरीबों को मुफ्त एलपीजी, गरीबी रेखा के नीचे जितने रहने वाले हैं, क्योंकि अधिकतर ईंधन का उपयोग यही करते हैं, जो लकड़ी है, गोबर है, उपले हैं, तो इनके लिए उपलब्ध कराया गया है ताकि ये जो है ये एलपीजी का उपयोग करके पर्यावरण प्रदूषण के साथ ही उनकी जो महिलाएं हैं वो गोबर लकड़ी बीनने से फुर्सत पा जाएं और उनका जो श्रम का है उपयोग अधिक प्रोडक्टिव वर्क कामों में यूज किया जा सके। अगला है नमामि गंगे योजना 2014 में लॉन्च हुई थी। नमामि गंगे योजना, नमामि गंगे जैसे नाम से है, नदियों के विकास के लिए और गंगा के कायाकल्प के लिए है। गंगा हम जानते हैं, गंगा नदी अगर आप कानपुर के पास से, बनारस से कानपुर के बीच में अगर हम देखें तो ये एकदम से मृत प्राय हो गई हैं। इनमें वाहन क्षमता लगभग ख़त्म सी लगती है, प्रवाह धीमा हो जाता है, कचरे इसमें भर जाते हैं। अभी भी बीओडी बहुत ही डेंजरस लेवल में पहुंच जाती है, जिससे इसमें जीव मरने लगते हैं। तो ऐसे में ये हम कह सकते हैं कि ये योजना बहुत ही अगर कारगर तरीके से लागू की जाए तो ये बहुत ही कारगर योजना है भारतीय उत्तर भारत की नदियों के लिए, क्योंकि उत्तर भारत का जो प्राण है इन्हीं नदियों की वजह से उत्तर भारत के प्राण जीवित हैं। उत्तर भारत के जीव जंतुओं, पशुओं, पौधों सब में सबके प्राण है, ये प्राण है नदियाँ। इसके बाद सौभाग्य योजना, सौभाग्य योजना 2017 में लॉन्च की गई है। इसके द्वारा हर घर को बिजली उपलब्ध कराने का उद्देश्य रखा गया है। सौभाग्य योजना के द्वारा 2017 में लॉन्च किया गया है। गोबरधन योजना गोबर से 2018 में लॉन्च की गई। इसका मतलब है गोबरधन मतलब गोबर को धन के रूप में परिवर्तित करना, यानी गोबर को गोबर गैस के रूप में, बायोफ्यूल के रूप में, ईंधन के रूप में, बायो कंपोस्ट के रूप में, इस तरह के रूप में यूज करना, ये गोवर्धन योजना है। इसके बाद पीएम आशा योजना, पीएम आशा 2018, 2018 में पीएम आशा योजना लागू की गई। किसानों को उचित मूल्य पर उनके जो उपज हैं उसको उपलब्ध कराना, किसानों को उचित मूल्य पर उनका, ताकि उनके जो अगर मान लिया अधिक उपज हो गई तो उनको नुकसान ना हो, कम उपज हो गई हो तो या सड़ रही हो तो इस तरह से उनको समय पर उसकी बिक्री करके सरकार उसको सही मूल्य पर सही मूल्य दे करके ले सके। ये पीएम आशा योजना है। प्रधानमंत्री kisanmandhanyojna 2019 में लॉन्च की गई। kisanmandhanyojna ये लघु एवं सीमांत किसानों और वृद्धावस्था, वृद्ध जब हो जाए किसान तो उनके संरक्षण के लिए इनको इनको सहायता उपलब्ध कराई जाती है ताकि इनकी आर्थिक हालत कम से कम इतनी हो कि वो जी खा सकें और ज़्यादा इनको बहुत दुश्वारियों दुश्वारियों का सहाय सामना ना करना पड़े। इसके बाद है प्रधानमंत्री kisanmandhanyojna, बहुत फेमस हुई, 2019 में लागू की गई, सरकार की बहुत ही पॉपुलर योजना है। ये किसानों को जैसे होता है कि जब फसल कटाई के समय, बुआई के समय, इस तरह की समय में पैसे नहीं रहते तो उसको इधर उधर से पैसे लेने पड़ते हैं। जो लघु और सीमांत किसान हैं उनको अपने बीज के लिए, खाद के लिए, सिंचाई के लिए पैसे लेने पड़ते हैं, जुताई के लिए पैसे लेने पड़ते हैं, साहूकारों से ले लेते हैं। तो उस ऋण जाल में ना फंसें, इससे बचाने के लिए दो दो हज़ार रुपये की सहायता जो है तीन बार ये दी जाती है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में। लघु एवं सीमांत किसानों को प्रत्यक्ष सहायता है दो हज़ार रुपये की। ये सीजन में, हर सीजन में जब ये सीजन होती है खाद खाद की, बुआई की, जुताई की, तो उसमें दिया जाता है। इसके बाद है ayusman bharat yojna. ये भारत की ही नहीं विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य की योजना है। इक्कीस सितंबर 2018 को लॉन्च हुई है, विश्व की सबसे बड़ी योजना है ये। और इसमें स्वास्थ्य सुधार और सतत विकास का कार्य है इसका। स्वास्थ्य सुधार का मतलब है कि गरीब व्यक्ति जो है उसको अगर कहीं बड़ी बीमारी हो गई, कैंसर हो गया, किडनी फेल हो गई, डायलिसिस की ज़रूरत है, हार्ट ट्रांसप्लांट की या वाल्व ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, हार्ट सर्जरी की, ओपन हार्ट सर्जरी की ज़रूरत है, उसको पेसमेकर लगाना है, इस तरह से बहुत लंबे खर्चे, स्टंट लगाना है, तो तमाम सारे इतने लंबे लंबे खर्चे हैं कि प्राइवेट चाहे वो चाहे थोड़ी बहुत आय वाला आदमी हो उसके बस का नहीं है, तो गरीब आदमी बेचारा वो वहीं मर जाता है, दम तोड़ देता है इसके खर्चे सुन करके। तो क्या कराएगा ऐसे में पाँच लाख तक का पर ईयर ayusman bharat yojna के अंतर्गत गरीबी रेखा के नीचे रहने वाला व्यक्ति पाँच लाख रुपए तक पर ईयर का इलाज वो प्राइवेट सरकारी हर हर चिकित्सा संस्थान में वो करा सकता है। अगला है जल जीवन मिशन। ये 2019 में लॉन्च हुआ। जल जीवन मिशन कब हुआ? 2019 में। सभी घरों में 2024 तक नल द्वारा जल पहुंचाना। जल जीवन मिशन 2019 में लॉन्च हुआ। इसका उद्देश्य 2024 तक सभी घरों में नल द्वारा जल पहुंचाना। अगला है ऑपरेशन ग्रीन योजना 2018। ऑपरेशन ग्रीन योजना 2018 में लॉन्च हुई है। ये खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना है, इसका मतलब पेड़ पौधे लगाना नहीं, ध्यान रखिएगा। ये खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देती है ये योजना, एक ऑपरेशन ग्रीन योजना 2018 में लॉन्च हुई है। अगली है जल शक्ति अभियान 2021 में लॉन्च हुआ है। इसका काम है जो वर्षा जल है उसका संचयन। इसके अलावा जो जल है, हम डेली यूज में जल यूज करते हैं और वेस्ट हो जाता है, उस जल का संचयन। जल शक्ति अभियान 2021 में लॉन्च हुआ। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना 2021, गति शक्ति योजना के द्वारा युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना है। जो युवा रोजगार टैलेंटेड हैं, जो तमाम तकनीकों, तकनीकी विश्वविद्यालयों, तकनीकी विद्यालयों द्वारा सीख कर आते हैं, उनको रोजगार के लिए नए नए अवसर मुहैया कराना प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना, शक्ति को गति देना। पीएम स्वनिधि योजना 2022 में लॉन्च हुई है। लेटेस्ट योजना। हम जानते हैं कि जब कोविड के बाद स्ट्रीट वेंडर सबसे ज़्यादा नुकसान जो स्ट्रीट वेंडर्स थे इनका हुआ, क्योंकि चारों तरफ लॉकडाउन लगा दिया गया, इनकी, इनको बाहर कोई निकल ही नहीं रहा तो खाएगा क्या, इनकी भुखमरी के कगार पे आ गए। तो इनको नए अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए 2022 में सरकार ने ये उस पीएम स्वनिधि योजना लागू की और इनको दस हज़ार रुपये तक का कर्ज उपलब्ध कराया गया आसान शर्तों पर, ताकि ये आसान शर्तों पर और आसान, आसानी से दे सकें। इसके लिए कोई गारंटी नहीं है और ये थोड़े छोटे छोटे किस्तों में दे सकते हैं। इसके बाद अग्निपथ योजना है। अग्निपथ योजना ये भी खूब चर्चित योजना है, चौदह जून 2022 को लागू की गई है। इसमें युवाओं को अभी तक जैसे लंबे समय तक के लिए भर्ती कर लिया जाता है, रिटायरमेंट होते थे, ऐसे चार वर्षों के लिए अधिकतम युवाओं को भर्ती किया जाता है। चार वर्ष तक इनका प्रशिक्षण देने के बाद चार वर्ष बाद इनको रिटायर कर दिया जाएगा, इनको ग्यारह लाख रुपए दे करके। और विभिन्न संस्थानों में I T B P, B S F आदि या पुलिस, स्टेट पुलिस में, अन्य इसी तरह से अन्य जो सुरक्षा संस्थान हैं, सुरक्षा हमारे सुरक्षा बल हैं, इनमें इनको आरक्षण के द्वारा पुनः प्लेसमेंट किया जाएगा। और उसमें जो पूरे भर्ती होंगे अग्निपथ योजना के अंतर्गत, जो पूरे भर्ती होंगे उसमें पच्चीस परसेंट तो उसी में कंटिन्यू जिस सेना में जाएंगे, थल सेना, वायु सेना, उसी में पच्चीस परसेंट वो अग्निवीर पच्चीस परसेंट उनको अग्निवीर कहा जाता है, तो पच्चीस परसेंट वहीं कंटिन्यू रहेंगे। पचहत्तर परसेंट के लिए स्टेट में, केंद्र की तमाम सारी सुरक्षा सेवाओं में, अन्य नौकरियों में आरक्षण दिया गया है। तो इस तरह से टोटल इन योजनाओं को अगर आप देख लें, 2014 से 2022 तक की योजनाएं इसमें शामिल कर ली गई हैं। अगर ये योजनाएं आप देख लेते हैं तो योजनाओं से इससे बाहर योजनाएं नहीं आएंगी और आपके स्कोर में निश्चित तौर पे वृद्धि करने में सहायक होगा। PCS 2023 Pre 2023 है, यूपीएससी की आईएएस 2023 है, कोई भी एग्जाम हो ये सब में आपका सहयोग करेगा। इसके अलावा जो भी एग्जाम होते हैं उनमें योजनाओं से प्रश्न आते ही आते हैं, तो इसको आप दोनों अच्छी तरह से बिना स्किप किए वीडियो देख लें। अगर अच्छा लगा तो like, subscribe and share. Thank you for watching.